हाई दोस्तों आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पीसी पॉइंट अंबरनात बॉर्न फॉर आईटी में और आज हम लोग देखने वाले हैं कि पावर पॉइंट जैसे अप्लिकेशन से सिंपल सिंपल गेम आप किस तरह से डिजाइन कर सकते हो और एक अच्छा मजेदार गेम बना करके इंजॉय कर सकते हो चलो ठीक है देखते हैं कि किस तरह का गेम हम लोग ने एकदम सिंपल स्टे करेंगे तो इस माउस पॉइंटर को बराबर वह फिनिश लाइन तक पहुंचाना है यहां पर क्लिक करने के साथ ही देखो यह स्टार्स होने लगते हैं हमें इस कहीं पर भी स्टार को टच नहीं करना है और नहीं इस ब्लैक जो हमारा जो पाथ दिया उसके बाहर जाना है अ अगर इसको टच हो जाते हो तो भी आप गेम लॉस कर सकते हो यह बहुत ही सिंपल सा गेम है जो स्पेशली पावर पॉइंट में डिजाइन किया गया है और काफी मज़ेदार तरीके से आप इसको इंजॉय कर सकते हो एक बर इस तरह से हमने गेम को प्ले करना स्टार्ट किय आप हमको यहां से यह स्टार से बचते हुए इनको टच न होते हुए हम लोग यहां से आगे जाएंगे हमारे इस दियावे पात को कंप्लीट करेंगे कहीं पे भी अगर आप स्टार को टच हो जाते हो तो आपका गेम यहां पे खतम हो जाता है क्लिक हो गया एंड हम जीत ग यह सारे जो barriers हैं हमारे बीच में इनको हमको complete करना होगा और हमारे इस finish line पे जाना होगा मतलब यह देख सकते हो आपकी अगर आपने थोड़ा भी game में कहीं पे भी अगर mouse pointer गलत direction में घुमाया तो आपका game यहाँ पे आप हार जाते हो और यह काफी अच्छा और मज़िदार game में काफी simple steps में बनाया जा सकता है तो वो जो पूरी तरह से powerpoint में सिर्फ 4 slides में बनाया हुआ गेम है तो चलो ठीक है हम सीखने है कि इस game को किस तरह से बनाया जा सकता है और अभी हम directly powerpoint open करते है देखिए यहाँ पे यह first slide यह second slide यह third slide और यह fourth slide यह सिर्फ 4 slides में बनाया हुआ पूरी तरह से एकदम simple सा game है जो आप अराम से powerpoint में बना सकते हो उसको कैसे बनाना है और step by step अभी हम पूरी तरह से इसको सीखते हैं और आप भी इस तरह के game बनाये और मज़े लीजे देखि जिसके तरू हम उस game को play करने के लिए start button का use करते हैं यह हमारी second slide है जिस पे हमारा actual पूरा का पूरा game है जो हमारा यहाँ पे हमने define किया हुआ है path बनाया stars डाले और उसमें action buttons का use किया गया है third जो slide है specially वो अगर हम देखते है जो third slide है वो lost वाला अगर कोई हार जाता है तो यह slide display होता है जिसमें हम लोगों ने हाँ पे भी दो button यूज किये हुए हैं और उस पे भी कुछ action दिया हुआ है और जो fourth slide है again वो win वाला है अगर कोई जीच जाता है तो उसको यह special यह fourth slide मतलब यह simple 4 slide के अंदर हम लोगों ने पूरे game को बनाया हुआ है जिसमें यह सबसे important हमारा second slide है जो entire game को play करने के लिए मदद करता है तो चलो ठीक है इसको step by step हम देखते हैं पास्ट्रक्ट में किस तरह से इसको design किया जा सकता है करते हैं पास्ट्रक्ट में करते हैं जा सकता है करते हैं पास्ट्रक्ट में में एंव की जा सकता है झाल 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 झाल